कला हमारी सब्यता, सलस्कृती और सामाजिक दशा को प्रदर्शित करने का सबसे सशक्त मात्यम है, जो किसी भी समाज की एक विरासत मानी जाती है। इन्ही सामाजिक दशाओं को जीवन्त रखने के लिए 21 जनवरी 2023 को खान मार्केट दिल्ली में MEC आर्ट गैलरी के द्वारा स्टोरी टेलिंग प्रदर्शनी का आयोजन किया गया, जिसमें देश के प्रमुख 13 बड़े आर्टिस्ट मनीश पुषकले, जॉर्ज मार्टिन, प्रतुल दास, मुकेश शर्मा, कमल मित्रा, जगमोहन बंगानी, तपन दास, मुरली चियरोध, देवराज गोस्वामी, फरहाद हुसेन, रवी के, सनेहाशीश मैटी, वरुन चौधरी की पेंटिंग शामिल की गई, जिन्होंने अपने-अपने क्षेत्र की संस्कृती, विचार, रहन, सहन को अपने पेंटिंग्स के मातम से, बहुत ही सुन्दर ठंग से प्रदर्शित किया, M.E.C. आर्ट गैल्वी के चेर्मेन अतुन मारवा ने कहा, कि आदी काल से ही चित्रों को बनाने की परपरा रही ह और आर्ट हमारी संस्कृती को प्रेजेंट करते हैं, साथ ही इसके द्वारा एक पीड़ी से दूसरी पीड़ी में हमारी संस्कृती का विस्तार होता है, जब एक कलाकार अपनी भावनाओं की अभिव्यक्ती को कैनवास पर उकेरता है, तो उसे आर्ट कहते हैं, इस स्टोर यहां पर लगाए गए हैं और सबसे बड़ी बात यह है कि सभी अपने आप में अलग हैं जिनकी अपनी एक स्टोरी है आपके इमोशनल और आध्यात्म जब एक हो जाएं और उन समवेदनाओं को जब केनवास पर उतारा जाएं वही आर्ट है इस पेंटिंग से लोगों को सी पीखना चाहिए आर्ट अभिव्यक्ति का सबसे बड़ा माध्यम होता है जो समकालिक समाज को बहुत ही सुन्दर धंग से प्रस्तुत करता है कि कि मैं वही भीक्ति आ प्रिवेसर झाहित है कर दोगिए यंध वियू को बार्ट इसाल पर इसे वहाँ प्राइब को प्राइब को निह दोस्ति का सबस्टाना हिसों पोल्साट रूंगतिंग साथ कूंतिंग तर बविश्टिंग कि यह बंटियर का प्रेश पर I have always believed that the aesthetic sense what you can create within your own self is only through paintings because the color combination the size the the expression the mood of the artist he has very comfortably displayed on these canvases on these paintings and you learn from them a lot Hello my name is Mukesh Sharma I am Delhi based visual art practitioner this is my work I call this is the queen queen is made of out of this acrylic paint on the canvas and I used to work a lot of the patterns shapes and which are carrying from my childhood from my state where I born and brought up and currently I am with this urban city now so this is all fusion kind of imaginary which is I am just carrying out now right now MSC has been fantastic and this is a beautiful show just as I came and I think they are doing since ages and it is going to be fabulous always storytelling especially during wonder when you are doing so every time of time when you are doing like since the childhood people were doing wall painting. In the beginning of the season of the season of the show, this was a scene of the παres and the dance to the show. Then the dance was a scene of the paintings of the scene and the dance to the acting we are filming. This is the sort of storytelling storytelling. So this is the the first thing you can set the narration of the art of the artist characters you can set the narrative and the culture of the art and its और आपको जो अपनी मेमरी और अपनी कल्चर की जो अगली जनरेशन को देना है वो स्टोरी टेलिंग से ही होता है, तो स्टोरी टेलिंग शुरू से चली आ रही है, पहले भी चलती थी, आज के modern जमाने में भी आज आप देखिए, इंस्टा पे भी स्टोरी ही चलती है, तो स Storytelling तो एक बहुत important factor है और वहीं से आपकी culture आगे जाता है. लगोग आज किने आर्टिस्ट में हमें पेंटिंग लगा हुआ है? आज हम इंडिया के leading contemporaries में से 13 आर्टिस्ट चूस करके लाए हैं जो अपने एरिया की culture, अपने एरिया का thought process और उनका प्रहन सेन है वो अपनी story के माधियम यानि की अपनी painting के माधियम से हमें दिर्शा रहे हैं. अज़र आपकी M.E.C. जो आट के लिए हैं पर आपकी आट लगी तो यह क्या कहना चाहेंगे इस बारे माधिया? यह बहुत बढ़िया M.E.C. Art Gallery की तरफ से बहुत बढ़िया initiative है, बहुत सारे सारे बहुत इंडिया का बहुत जानेवाने सब कलाकारे इसमें भाग लिये हुए हैं. M.E.C. Art Gallery का हमें हर साल बहुत प्रयाश रहा कि बीच-बीच में एकिविशन करना और आट इसमें को प्रमोट करना, और हर साल इनका इवेंट है, बहुत पुराना गालेरी है, बहुत अच्छा है. चाताम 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 से बीचर बीच पधन अम्हाल में तोनाेश. डिल पिया रहा है, पिरίζ़ रहता से रहाे हैं. कि परक प्लस्क प्रफब्स पिर्श लावि अगारोग यंग निए वीजिक झाल्थ प्रफट्स लिल्ट्रीज का यह थे रिए भी उट्रवर फॉन और प्रफट्स्टि लॉट्टीर लाख शटीर लाव Europe here is brilliant the ArtPiece reflects his story and it's a must come recommend everyone to come here and shop their heart out there are thirty artists and every... each piece is so unique and wonderful thank you so much for covering the Show Storyteller the Storyteller is a remarkable effort to bring these twelve male artists and when I say twelve male artists it's very specific कि वे अथी स्वीम प्रेख गखर खर यंद विवाल लागम इन अबस्पथेपटर अबस्पटेबर अबस्पट्रोड जबस्टेव जबस्टे़ खर इंस दिर्स्टेप्टिव जिर्से है कि अल्वी थर मैं सेमाटर कि अशन फिर स्वार्ग करें which is self-explanatory, but sometimes we need visual language to talk and get the stories through. Much, much before man learned to speak, he was painting and telling his stories. And that's what makes this show remarkably unique in creating a narrative when the visuals will speak their own language. Thank you so much. Yeah. Actually, myself is a George Martin and this particular piece of work, actually the series of works I'm creating. Some of the images and narrative is very hidden things in my work and there are a lot of pastish images from the history as well as the contemporary scenarios. Something is randomly I collect and something is like the spontaneous way. I just generate and one to one, I just adjoin it as a kind of narrativity, just like the parable beads, which way the rosary connected with and make the malas similar way. I would like to say something about my work. Basically, I am Jagman Bangani and I do the work which are related to the texts. So generally, I use different kinds of languages in my work. And in this particular work of art, I use the Guru Mukhi language. And basically, I use the texts which are repetitive in our life, which we chant basically. So I use a lot of mantras. And in this particular work of art, I use the morning prayer of Sikh people.